Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज़ जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, Gents Half Sweater में, बेबी स्वेटर में, किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। ये देखिए, बहुत ही सुंदर बनकर आया है। ये उठा हुआ है एकदम इस तरह से, इस तरह से नज़र आएगा ये। और इसके लिए जो हमें फंदे चाहिए वो हमें सिक्स मल्टीपल के फंदे चाहिए। सिक्स मल्टीपल करने के बाद एक फंदा हमें एक्स्ट्रा चाहिए। और ये छः सिलाई का डिज़ाइन है। बहुत ही सिंपल और आसानी से बनने वाला डिज़ाइन है। ये बहुत ही जल्दी और आसानी से बनने वाला डिज़ाइन है। ये डिज़ाइन की सीधी साइड है। ये देखिए, इस तरह से नज़र आएगा, बहुत ही सुंदर। और ये रॉन्ग साइड है, ये डिज़ाइन की रॉन्ग साइड है। ये इस तरह से नज़र आएगी। और ये सीधी साइड है। ये बहुत ही सुंदर नज़र आएगा। आप स्वेटर में, जैकेट में, बच्चों के स्वेटर में, किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई करें, बहुत ही अच्छा सुंदर नज़र आएगा। ये हमारा डिज़ाइन छः सिलाई का है। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने इसमें उन्नीस फंदे लिए हैं और दो सिलाई हमने इसमें बे, बेस के लिए बना ली है, उल्टी उल्टी, सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से भी। दो सिलाई हमने इसमें उल्टी बनाई है और ये हमने इसमें उन्नीस फंदे लिए हैं। सिक्स मल्टीपल करने के बाद एक फंदा एक्स्ट्रा लिया है। ये हमारी सीधी साइड है। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। पहले हम छः फंदे उल्टे बुनेंगे। वन टू थ्री, उन पीछे करेंगे। अब ये एक फंदा है, इस एक फंदे से हम पांच फंदे बनाएंगे सीधे बुनते हुए। एक फंदा हमने सीधा बुना और इस पर यार्न ओवर करेंगे, दो फंदे हो गए, ये तीसरा फंदा हो गया, तीन, फिर से यार्न ओवर, चार फंदे हो गए और ये पांचवा बुन कर लिया हमने। अब हम इस फंदे को सिलाई पर से उतार देंगे। ये हमारे पांच फंदे हो गए, वन टू थ्री फोर five, ये पांच फंदे हो गए हमारे। तीन फंदे हमने उल्टे बुने, पांच फंदे एक फंदे से हमने पांच फंदे बनाए। अब ऊन आगे करेंगे, पांच फंदे उल्टे बुनेंगे। One two three four five, five फंदे हमारे बीच में आ गए। ऊन पीछे इस तरह से ये हमारे छह फंदों का डिजाइन होता है। ये एक फंदे से हमने पांच फंदे बनाए, ये एक फंदा और पांच फंदे उल्टे बुने, तो ये छह फंदों का डिजाइन हो गया। फिर से ऊन पीछे करेंगे, फिर से हम एक फंदे के पांच फंदे बनाएंगे। एक फंदा सीधा बुना वन, यार्न ओवर किया टू, फिर दूसरी बार सीधा फंदा बुना थ्री, फिर यार्न ओवर फोर, फिर से एक फंदा बुन कर लिया फाइव, ये पांच फंदे हो गए। अब ऊन आगे करेंगे, पांच फंदे उल्टे, one two three four five, ऊन पीछे करेंगे, एक फंदे से फिर से हम पांच फंदे बनाएंगे। एक फंदा, यार्न ओवर दो, एक फंदा सीधा बुन कर लिया तीन, यार्न ओवर पाँच, फिर से एक फंदा सीधा बुना, पाँच हो गई। अब ऊन आगे करेंगे, आखिर के तीन फंदे सीधे बुनकर, वन टू थ्री, ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब ये हमारी दूसरी सिलाई है। इस पर जो फंदे हमने सीधी साइड से उल्टे बुने थे उनको हम, हम यहाँ पर सीधे बुनेंगे और जो हमने एक फंदे से पांच फंदे बनाए हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे पांच फंदों को। इस तरह से हम दूसरी सिलाई बनाएंगे। पहले हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू थ्री, ऊन आगे करेंगे, पांच फंदे ये जो हमने बनाए हैं इन्हें उल्टा बुनेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, पांच फंदे हो गए। अब ऊन पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर फाइव, ऊन आ गए। फिर से पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री four five. ये पांच फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे। फिर से ऊन पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे। One two three four five. अब ऊन आगे करेंगे और ये पांच फंदे उल्टे बुनेंगे। One two three four five. ऊन पीछे और तीन फंदे सीधे। ये हमारी दूसरी सिलाई भी पूरी हो गई। अब ये तीसरी सिलाई है, इसमें अब हम दो फंदे शुरू के उल्टे बुन कर लेंगे। वन टू, दो फंदे उल्टे हो गए, ऊन पीछे करी। अब ये एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। अब इनका हम दो फंदों का एक बनाएंगे आगे की साइड से। दो फंदों का एक बनाया हमने। अब तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। अब फिर से ये एक फंदा सीधा है, एक फंदा उल्टा है, दोनों फंदों को स्लिप करेंगे इस तरह से और दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से। ऊन आगे तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री। ऊन पीछे, फिर से दो फंदों का एक करेंगे आगे की साइड से। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। दो फंदे स्लिप करेंगे, एक सीधा फंदा एक उल्टा फंदा, दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से। ऊन आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री। ऊन पीछे, दो फंदों का एक करेंगे आगे की साइड से, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से। ऊन आगे, आखिर के दो फंदे उल्टे बुनने हैं। ये हमारी तीसरी सिलाई भी कंप्लीट हो गई।
अब ये फोर्थ रो है, उल्टी साइड दो फंदे सीधे बुनने हैं शुरू के, वन टू, ऊन आगे करेंगे और बीच के तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, ऊन पीछे तीन फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू थ्री, ऊन आगे पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, ऊन पीछे तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, ऊन आगे पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, आखिर के दो फंदे उल्टे वो सीधे बुनने हैं, वन टू, आखिर के दो फंदे सीधे बुन कर लिए। ये हमारी फोर्थ रो भी कंप्लीट हो गई इस तरह से। ये फिफ्थ रो है, इसमें हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे, सीधी साइड फिफ्थ रो, एक फंदा उल्टा बुना, ऊन पीछे करेंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे आगे की साइड से। ये देखिए, एक ही उल्टा फंदा एक सीधा फंदा, दोनों को आगे की साइड से दोनों फंदे एक साथ बुनकर दो फंदों का एक बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदों को स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से, इस तरह से दो फंदों का एक बनाएंगे, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे करेंगे, फिर से दो फंदों का एक बनाएंगे आगे की साइड से, दो फंदे एक साथ बुनकर दो फंदों का एक बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे, दो फंदे एक साथ बुनकर दो फंदों का एक बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से, आखिर का फंदा उल्टा बुन कर लेंगे, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा। ये हमारी फिफ्थ रो भी कंप्लीट हो गई और ये हमारा डिजाइन भी बनकर आ गया है। ये देखिए बहुत ही सुंदर आया है। अब ये हमारी छठी सिलाई है रॉन्ग साइड, इसमें हम पहला फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, ऊन आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे बुन कर लेंगे। One two three four five, ऊन पीछे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन आगे लाएंगे, फिर से पांच फंदे उल्टे बुनेंगे। One two three four five, ऊन पीछे, एक फंदा सीधा, ऊन आगे, पांच फंदे उल्टे। One two three four five, आखिर का फंदा बचा है, ऊन पीछे करेंगे और आखिर का फंदा सीधा बुनेंगे। ये हमारी छठी सिलाई भी पूरी हो गई। ये देखिए हमारी छह सिलाई पूरी हो गई है। अब ये हमारी छः सिलाई पूरी हो गई है। छः सिलाई पूरी होने के बाद ये देखिए बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आया है इस तरह का। अब छः सिलाई पूरी होने के बाद फिर से हमें छः सिलाई रिपीट करनी है। इस तरह से बार बार हमें सिक्स सिलाई रिपीट करनी है। अब हम फिर से रिपीट करेंगे, हम आपको रिपीट करके बताएंगे फिर से। तीन से, तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे। वन टू थ्री, ऊन पीछे, ये एक फंदा है, इस एक फंदे से हमें पांच फंदे बनाने हैं। एक फंदा, यार्न ओवर, दो फंदे हो गए, ये तीन फंदे हो गए, फिर से यार्न ओवर किया, चार फंदे हो गए और एक ये पांच फंदे हो गए। ये हमने पांच फंदे बना दिए एक फंदे से। अब ऊन आगे हो गई, पांच फंदे उल्टे बुनेंगे। One two three four five, फिर ऊन पीछे, फिर एक फंदे से पांच फंदे बनाएंगे। एक फंदा, यार्न ओवर, तीन, यार्न ओवर, चार और ये पांच, ये पांच फंदे बन गए। फिर से ऊन आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे। One two three four five, ऊन पीछे, फिर से एक फंदे से हम पांच फंदे बनाएंगे। एक फंदा सीधा, फिर यार्न ओवर, फिर एक फंदा सीधा, तीन हो गए, फिर यार्न ओवर चार, फिर से एक फंदा सीधा, ये पांच फंदे बन गए। ऊन आ गए, आखिर के तीन फंदे बचे हैं, तीनों को उल्टा बुन कर लेंगे। वन टू थ्री, इस तरह से हमें बार बार छः सिलाई रिपीट करनी है। हमें छः सिलाई बार बार रिपीट करनी है। छः सिलाई बार बार रिपीट करने पर यह देखिए बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आएगा इस तरह से।
ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है, आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज़ जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, Gents Half Sweater में, बच्चों के स्वेटर में, किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई करें, बहुत ही सुंदर बनकर आएगा। अगर आपको मेरे डिज़ाइन पसंद आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।